हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं advocate कीर्ति भारद्वाज एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel Bhardwaj law academy में। तो Bhardwaj Law Academy में आज जो हम वीडियो आपके सामने लेकर आए हैं वो उन law ग्रेजुएट्स के लिए हैं जो ऑल इंडिया बार की तैयारी कर रहे हैं। All India bar examination, how to clear, कब फॉर्म भरेंगे, कब क्या होगा, सारी चीज़ें जो हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपको आपके चैनल पर आ रही वीडियोस पसंद आए तो LIKE, SHARE और SUBSCRIBE करना ना भूलें। अगर कोई सवाल है तो आप मुझे इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। नंबर है eight three double seven zero three two eight seven three. कुछ समय के लिए आपके अपने चैनल पर वीडियोस नहीं आ रही थी, लेकिन अब आपको रेगुलरिटी से लाइव क्लासेस भी मिलेंगी, वीडियोस भी मिलेंगी, सब कुछ आपके अपने चैनल पर अवेलेबल कराया जाएगा। तो अगर आपको आपके चैनल पर आ रही वीडियोस पसंद आए तो LIKE, SHARE और SUBSCRIBE करना ना भूलें। अगर कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में भी आप लिख सकते हैं या इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप करके मुझे क्वेरी बता सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरू आज की हमारी जो वीडियो है उसको, how to clear mains, how to clear all India bar examination, AIBE की तैयारी कैसे करें। AIBE से जुड़ा, क्योंकि देखो एक वकील बनने के लिए सबसे पहले आपको ज़रूरी है एक ऑल इंडिया बार को क्लियर करना। All India Bar examination आप क्लियर नहीं करेंगे, इसके लिए आपको दो साल का ड्यूरेशन मिलता है आपका सीओपी के बाद जो है, अगर आपको सीओपी अवेल करना है, सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस, तो all India bar examination clear करना ज़रूरी है। इसी के बेसिस पर जो है आप पूरे हिंदुस्तान में कहीं पर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इस वीडियो की मुख्य बातें होंगी, एग्ज़ाम के पैटर्न कैसा होगा, syllabus, eligibility, how to prepare. अब बात की जाए सिलेबस की, तो सिलेबस मैं शुरू करती हूँ। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो कॉन्स्टिट्यूशनल law दस मार्क्स, आईपीसी जिसको हम बोलते हैं भारतीय न्याय संहिता, सीआरपीसी, बीएनएसएस, सीपीसी दस, एविडेंस, भारतीय साक्ष्य अधिनियम आठ मार्क्स। तो अभी तक देखा जाए तो कॉन्स्टी, आईपीसी, सीआरपीसी, सीपीसी, एविडेंस, इनमें से जो है दस मार्क्स का और आठ मार्क्स का ऑन एन एवरेज आ रहा है। तो तीस, थर्टी एट और forty six, forty six marks का तो आपका इन पांच सब्जेक्ट से ही कवर कर लिया जाता है। तो what I want to say is that कि इन सब्जेक्ट्स को भैया भूलने की गलती मत करना, इनके पॉइंट टू पॉइंट आपको लर्न करने पड़ेंगे। अब आते हैं माइनर सब्जेक्ट्स की तरफ। एडीआर, एडीआर से मैं बात करूं, इसमें आर्बिट्रेशन को इंक्लूड करते हुए चार क्वेश्चंस ये पूछ रहा है। फैमिली law से, family law includes the Hindu law and Muslim law, दोनों से आठ क्वेश्चंस आ रहे हैं। पीआईएल की बात की जाए तो चार है, एडमिन law तीन, प्रोफेशनल एथिक्स की मैं अगर बात करूं इंक्लूडिंग द केसेस वगैरह जो बीसीआई के रूल्स हैं उनमें चार क्वेश्चंस, कंपनी law दो मार्क्स, एनवायरमेंटल law दो मार्क्स, साइबर law दो, लेबर law की अगर मैं बात करूं तो चार मार्क्स का क्वेश्चन पे जो है आते हैं। टोर्ट और मोटर व्हीकल एक्ट और कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, इन तीनों ही एक्ट्स के कॉम्बिनेशन जो है इसमें आपको पांच क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। Contract, SRA, property law, NI act, इनमें से आपको आठ क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो ये भी आपका एक मेजर एरिया है और फैमिली लॉ भी आपका एक मेजर एरिया है। टैक्सेशन लॉ की मैं बात करूँ तो चार मार्क्स का क्वेश्चंस आते हैं। Land acquisition act, land acquisition act से आपको दो नंबर का और आईपीआर से दो नंबर का। तो अब देखते हैं कि टोटल जो है हंड्रेड मार्क्स का या हंड्रेड क्वेश्चंस इसमें आते हैं। अब मेजर सब्जेक्ट्स की मैं बात करूँ तो आपको point number sixteen, point number seven and एक से लेकर पाँच तक के, ये तो मेजर एरियाज है जिनको आप छोड़ने की गलती से भी गलती नहीं कर सकते हैं। हाँ जी, अब बात करते हैं ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन के लिए हमें किन किन प्रमुख बिंदुओं का ध्यान रखना होगा। तो प्रमुख बिंदुओं में आते हैं ऑल इंडिया बार एग्ज़ाम के लिए आप वही बेयर एक्ट्स लेके आ जाएंगे जो कि बार एग्ज़ाम के लिए बनाई गई हैं। ये चीज़ याद रखिएगा, आप अलग से नहीं लेकर जा सकते हैं जो कॉमन बेयर एक्ट्स होती हैं, जैसे यूनिवर्सल की हो गई या कोई भी, उनको आप एग्जामिनेशन सेंटर में नहीं लेके जा सकते। केस लॉज आपको जो है मेक श्योर करना है कि important case laws, recent case laws और लैंडमार्क जजमेंट्स जो हैं वो आपको अवेल करनी है। भैया सबसे पहले किसी भी पेपर को क्लियर करने के लिए कंसेप्ट का क्लियर होना ज़रूरी है। तो कंसेप्चुअल लॉज के लिए आप जो है, आपको अब कोई क्वेश्चन आ गया, सीआरपीसी से आ गया, बीएनएसएस जिसको हम कहते हैं, तो बीएनएसएस से क्वेश्चन आ गया, आपको यही नहीं पता कि ये बीएनएसएस से है, तो आप करेंगे कैसे। इंपॉर्टेंट थ्योरीज, अमेंडमेंट्स, ये सारे जो पॉइंट्स हैं ये प्रमुख बिंदुओं में आपको ध्यान रखने हैं। अब बात करें स्टडी प्लान की, स्टडी प्लान की अगर मैं बात करूँ तो P Y Qs all India bar exam को कंडक्ट कराने के लिए या उसको क्लियर करने के लिए अगर मैं बेसिकली बात करूँ तो P Y Qs are the best things which you have to solve at least two times. दो बार तो आप करके ही जाओ, जितना मैक्सिमम आप करोगे उतना ही आपको क्लैरिटी मिलेगी क्वेश्चंस की। Bare acts, major case laws, books etcetera, ये चीज़ें आप जो है पढ़ेंगे हर हाल में। एक मेजर एक माइनर सब्जेक्ट आप टेकअप कर सकते हैं क्योंकि उन्नीस सब्जेक्ट्स हैं, तो धीरे धीरे सिलेबस को कवर करेंगे तो आप क्वालिफाई कर पाएंगे। चार फेज की आपको रिवीजन एटलीस्ट ज़रूरी है, ये चीज़ याद रखिएगा। Practice of mock papers, mock analysis जो है वो असेंशियल्स हैं। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूं, जो मेन पॉइंट आता है वो आता है आपका फाइनल रिवीजन्स के लिए प्रैक्टिस। हाँ, अब कुछ चीज़ें यहाँ पर याद रखिएगा, एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए 45 मार्क्स आपको रिक्वायर्ड होते हैं। ओपन बुक टेस्ट होता है, जिसका मतलब है आप बेयर एक्ट्स लेकर जा सकते हैं, लेकिन बेयर एक्ट्स आप जब भी लेकर जा सकते हैं या उनमें से आप आंसर्स को सॉल्व करके सकते हैं जब आपको ये पता है कि कंसेप्ट कहाँ से आ रहा है, क्वेश्चन कहाँ से आ रहा है।
तीन घंटे का पेपर होगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तीस क्वेश्चंस जो हैं they are totally from the index based, index based होंगे, ये चीज़ याद रखिएगा। अब बात करते हैं all India Bar Exam के लिए जो Bhardwaj Law Academy का बैच है जो कि बीस अक्टूबर से शुरू हो रहा है। कंप्लीट बेयर एक्ट आपको करवाया जाएगा, सेक्शन बेस्ड जो है कंप्लीट बेयर एक्ट को विद एनालिसिस अगर मैं कहूँ तो आपको कंसेप्ट क्लैरिटी के साथ कराया जाएगा। सेक्शन बेस्ड होगा, इंपॉर्टेंट केसेस आपको कराए जाएंगे। आपको जो है हज़ार से ज़्यादा एमसीक्यूज़ ईच सब्जेक्ट के कराने जाएंगे, डेली बेसिस पर एमसीक्यूज़ भी आपको सॉल्व कराए जाएंगे। बैच स्टार्ट होगा बीस अक्टूबर से, डेली इसमें क्लासेस होंगी, live plus recorded lectures. Bare act approach से हम चलेंगे क्योंकि बेयर एक्ट ओपन बुक टेस्ट है, बेयर एक्ट बेस्ड अप्रोच चलती है। अब बात करते हैं इसकी फ़ीस की। फ़ीस की अगर मैं बात करूँ तो ये टू इंस्टॉलमेंट्स में आपको फ़ीस जो है पे करनी होगी। फाइव थाउजेंड इसकी फ़ीस है। इवनिंग में डेली सात से आठ आपकी क्लास होगी, मंडे टू सैटरडे। ये आपका शेड्यूल रहेगा बैच का। अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप मुझे इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। Thank you, all the best, पढ़ते रहिए। मिलते हैं जल्द नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई भी क्वेरी है, कोई भी आपको दिक्कत आती है, आप मेरे स्टूडेंट हैं नहीं है, आप मुझे इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। Thank you, all the best, पढ़ते रहिए, साथ बनाए रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.